हेलो फ्रेंट्स कैसे आप सब लोग दुस्तों है विशा अला सब करता हूँ आपई के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और पहला आइगन को दबाना ना बुले है आपके आपको हमार वीडियो को देखने से पहले ध्यान लखेगा वीडियो को लाइक कर लीजेगा कॉमेंट करके बताईएगा इनकेस अगर वीडियो अच्छे लगती है तो आपको और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना है सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को भी दबा दीज आपको सबसे पहले एप खोल के दिखाएता हूं जिसका नाम है MacroDroid ओके दोस्तों यह काफी अच्छी एप्लिकेशन है आप जैसे यहां पर जाएंगे यहां पर आपको सर्च करना होगा MacroDroid के नाम से ओके दोस्तों जैसे इसका नाम है MacroDroid Device Automation क्या है यह दोस्तों Automation का क ही काम होगा यहां पर और कुछ action आपको बनाने होंगे यहां पर और robotic ही काम होगा बतायता हूं मैं कैसे आपको क्या करना होगा दोस्तों इसके लिए application को install करने के बाद आपको यह application खोल लेनी है जैसे ही आप application खोल लेंगे यहां पर आपको इस तरीके से interface देखने को ऋ दोस्तों यह सारे चीजिए आप यहां पर create कर सकते हैं form create करना फॉरम तो Forum create कर सकते हैं ओके दोस्तों यानिक्षपोर्ट, Import वगरा कुछ करना है तो कर सकते हैं अब मैं आपको बताता हूं actually macro होता क्या है अब यहां पर जाएगे आप यहां पर यां पर आपको पूस ट्रिगर, यानि कि किसी एक action को आपको perform कराना है, action यानि ट्रिगर को आपको perform कराना है, यानि कि application पर जा सकते हैं, battery and power पर जा सकते हैं, चलिए मैं करता हूँ, application पर जाता हूँ, और क्या करना है मुझे यहाँ पर जाके देख सकते हैं, यहाँ पर application launch करनी है, close करनी है, यहाँ install remove यह सारे action मुझे create करना है चलिए मैं application launch पर click करता हूँ और ok पर click करता हूँ ओके दोस्तों अब यह सारी app आपके mobile में जितनी है वो सारी app यहां पर लाके रख देगा ओके दोस्तों अब जैसे कि मैं chrome को select कर लेता हूँ और ok करता हूँ इसके लिए accessibility required होगी मुझे तो मैं इसे ok कर दूँगा और accessibility यहां पर जाके check कर लूँगा यहां पर accessibility यहां पर इसकी off है इसे on कर दूँगा ओके दोस्तों चलिए दोस्तों यह हमने कर दी on अब हम क्या कर सकते हैं यहां पर जाके इसे ok करेंगे अब देखिए application launch होगी chrome chrome application launch कब होगी अब इसके लिए हमें बनाना होगा action action पर जाके हम देख सकते हैं कि किस condition पर chrome को हमें run कर आना है यानि कि हम चाहते हैं कि जब भी हम देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे action है जैसा कि लिखा है कोई application का एक और option है यानि कि अगर आप चाहते हैं कि यह application जब खोलू तब Chrome खुल जा तब खुल जाएगी लेकिन हम क्या करेंगे हम date time का एक वो ले लेते हैं ओके दोस्तो say current time say current time यानि कि 24 hours 12 hours का हम जो भी लेना चाहिए ले सकते हैं या फिर alarm clock का लेना चाहिए तो वो भी ले सकते हैं अब इससे क्या होगा आप alarm set कर दीजिए okay कर दीजिए alarm आप जो set करेंगे यहाँ पर चलिए मैं ले लेता हूँ एक तरीकी से यह लेता हूँ two hours two minutes का ले लेता हूँ ओके दोस्तों इससे okay कर देता हूँ अब दोस्तों क्या होगा यहाँ पर जैसे यह alarm हिट करेगा तुरंट application chrome आपके mobile में खुल जाए और इस macro को आप एक नाम भी दे सकते हैं जैसे कि launch chrome ओके दोस्तों और इससे create कर सकते हैं तो जैसे ही यह alarm हिट होगा वैसे ही यह trigger आपका काम करने लग जाएगा अब बात करते हैं what is constraint constraint क्या है दोस्तों यह चीज है आपकी optional आप इसे लेना चाहें ले सकते हैं नहीं लेना चाहें it's okay लेकिन दोस्तों इसको दिया गया है तो इसका कोई ना कोई value है अब क्या value है मैं आपको बताता हूँ यहाँ आप constraint पर यागे constraint क्रियेट कीजिएगा दोस्तों ओके दोस्तों अब जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है constraint are optional and can be used to allow to prevent a macro action from running based on certain condition macro action will be run if the constraint condition is true यानि कि दोस्तों आपका action तभी काम करेगा जब यह condition true होगी यहाँ पर इसका कहने का मतलब यह है आप यहाँ पर इसे true or false condition में use कर सकते हैं कैसे आप चाहते कि battery power आप battery level decide कर सकते हैं यानि कि आपका battery percent 50% से उपर है या नीचे है तो अब यह क्या करेगा यह आपके action को जाके check करेगा कि आपका action क्या है जैसे कि आपका सबसे पहले check होगा कि कितने percent यहाँ पर 50 है यानि कि आपके battery के percentage क्या है अगर 50% होगी then this is true तो यानि कि यह constant में अंदर गुझ जाएगा दोस्तो then यह action चेक करेगा कि आपका action क्या है then यह काम करेगा otherwise इसकी यहीं पर जाके condition fail हो जाएगी या फिर जैसे भी यह less than नहीं होगा तो यह constant काम नहीं करेगा यह macro काम नहीं करेगा तो काफी अच्छी है यह इससे आप automatic अपने mobile को create कर सकते हैं दोस्तो device का state आप चेक कर सकते हैं device state बनाके अगर airplane mode पर है तो आपका chrome खुल जाना चाहिए यह सारी चीज़े हो जाएए तो यहां पर बहुत सारे आप macros create कर सकते हैं कितने भी आप करने चाहिए सब का नाम दे सकते हैं जो कि काफी बहुत अच्छी application है बहुत बड़ी application है यह तो यहां पर जाके आप इससे use कर सकते हैं इसे save भी कर सकते हैं इसे discard भी कर सकते हैं ऐसे आप macro wizard create कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो trigger action और constant के basis पे यह भी वही चीज है जो macro है यहां पर जाके आप forum देख सकते हैं अगर आप देखना चाहते हैं तो chrome पर जाके export, import करना चाहते हैं अगर wizard वगेरा को आप वह भी कर सकते हैं Macros को किसी और किसे करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं काफी अच्छी application है इस application को आप easily use कर सकते हैं अगर कोई दिक्कत आती है तो हमें comment करके बताइएगा वैसे मैंने आपके आदे से यादे problem का solution कर दिया है उमीद है ये वीडियो आपको जरू पसंद आई होगी पसंद आई हो तो वीडियो को like जरूर कीजेगा चैनल को subscribe जरूर कीजेगा और bell icon को दबाना ना भूलें दोस्तो बहुत जल मिलेंगे आपको next वीडियो में ऐसी ही amazing tips, tricks और नईने वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तो